सो हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप सब। Intraday Bulls में फिर से आपका स्वागत है। तो आज की इस वीडियो में हम स्टॉक्स पे बात नहीं करने वाले हैं। तो आज की वीडियो में हम दो crypto के बारे में देखेंगे, पहला अपना bitcoin और दूसरा XRP जो सामने आपके अभी खुला हुआ है। XRP full form total उसका रिपल है। हम इसमें देखेंगे XRP का USDT pair वाला चार्ट। अब एक ही तरीके से काम करता है, तो आप चाहे तो INR में भी अपडेट आप ले सकते हैं। अगर आप पूछेंगे मैं कौन सा ब्रोकर यूज़ करता हूँ, मैं यूज़ करता हूँ COIN DCX। अगर आपको यूज़ करना है, आगे आपको अकाउंट खोलना है तो नीचे आप, आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक उसका मिल जाएगा। तो हम देखते हैं हम कैसे XRP में ट्रेड हम ले सकते हैं। पहले मैंने काफ़ी इंपॉर्टेंट लेवल्स मार्क करके रखे। ये फोर आवर टाइम फ्रेम है, ये ज़्यादातर स्विंग ट्रेड के लिए। आप देख सकते हैं ये लेवल जो है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट एक सपोर्ट था, यहाँ पर मार्केट ने उसे तोड़ा तो काफ़ी अच्छा फॉल हमें देखने को मिला। तो क्या कहाँ लेना है ट्रेड आपको? अब देख सकते हैं मैंने एक चैनल पैटर्न टाइप से बनाया है, मार्केट अभी पुल बैक ले रहा है। आशा करता हूँ जब तक वीडियो को आप देखेंगे तब तक काफ़ी एंट्री के मौके आपको यहाँ पर मिल सकते हैं। मैंने कुछ लेवल्स मार्क करके रखा हुआ है, अगर इस लेवल्स को तोड़ना स्टार्ट करता है ये तो काफ़ी अच्छा फॉल हमें देखने को इसमें मिल सकता है। पहला टारगेट सिंपली आपका 0.6686 होगा, ये USDT है। अब चाहे सेम चार्ट होगा INR में आप उसे मार्क कर सकते हैं। मुझे, मैं ट्रेड ज़्यादातर USDT में ही करता हूँ क्योंकि उसमें वॉल्यूम रहता है और मार्जिन मिलता है, इसीलिए। और यहाँ पर आप देख सकते हैं जो अगला टारगेट होगा वो 0.6135 होगा और जो लास्ट टारगेट आपका होगा वो 0.5204 होगा, क्योंकि आप देख सकते हैं ये जो लेवल था वो काफ़ी इंपॉर्टेंट एक रेजिस्टेंस था, सॉरी मार्केट के लिए सपोर्ट था, उसके बाद मार्केट के लिए अभी रेजिस्टेंस की तरह काम कर रहा है। और मार्केट रेजिस्टेंस से नीचे आके एक पैटर्न जो ट्रेंड लाइन का हमें सपोर्ट यहाँ पर दिख रहा था उसे तोड़ चुका और ऊपर से रिजेक्शन हमें देखने को यहाँ पर मिल रहा है। तो काफ़ी सिंपल एनालिसिस है, आशा करता हूँ आप सभी को समझ में आ रहा होगा। अगर आपको लगता है कि मेरे चैनल से आपको हेल्प मिल सकती है तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और बेल आइकन को दबाइए। सिंपली मैंने बताया, अगर आपको ब्रेकआउट मिले उसके बाद पुल बैक मिलता है ये जोन में तो काफ़ी अच्छी एंट्री यहाँ पर मिल सकती है आपको पुल बैक के बाद।
यहाँ पर एंट्री लेनी है आपको, ब्रेकडाउन, पुल बैक, एंट्री। उसके बाद काफ़ी अच्छे टारगेट यहाँ पर अचीव हो रहे हैं। आप चाहे तो सिंपली इन लेवल्स पे भी ट्रेड आप कर सकते हैं। जब आशा करता हूँ जब तक आप वीडियोस को देखेंगे तब तक काफ़ी मूव हो चुका होगा, तो भी मौका आपको मिल सकता है। तो काफ़ी सिंपल एनालिसिस है, आशा करता हूँ समझ में आ रहा होगा। तो मैंने आज की, कल की वीडियो में मैंने बहुत सारे स्टॉक्स भी किए हैं शेयर। अगर आपको लगता है कि आपको हेल्प हो सकती है तो ज़रूर पहले की वीडियोस को चेक कर सकते हैं। ये भी एच डी एफ सी काफ़ी अच्छा मूव देने के लिए भी तैयार है। तो जो अगला है वो है bitcoin. ये भी यू एस डी टी में मैं आपको बताऊंगा। मैंने कुछ लेवल्स मार्क करके रखे हैं, देख सकते हैं ये लेवल्स काफ़ी इंपॉर्टेंट है। मैं आपको यहाँ से अभी समझाता हूँ। अब देख सकते हैं कि मार्केट के लिए जो ऊपर वाला लाइन है वो इम्पोर्टेंट एक रेजिस्टेंस था। सिंपली जो नीचे वाला लाइन है वो मार्केट के लिए सपोर्ट था, अभी भी सपोर्ट की तरह काम करने वाला है और फ्यूचर में भी करेगा। जैसा कि हमें इस ये लेवल्स भी मार्केट के लिए रेजिस्टेंस है, यहाँ पर भी रेजिस्टेंस है, उसके बाद ब्रेकआउट मिला, काफ़ी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट यहाँ पर सिंपली, फिर इसका मिला हमें ब्रेकआउट, तो ये भी काफ़ी अच्छे सपोर्ट की तरह काम कर रहा है अब। तो हाँ, ये लेवल्स को मैंने मार्क करके रखा हुआ है यहाँ पर। मार्केट काफ़ी टाइम से लगभग दो महीने से इस रेंज में है, अभी मार्केट एक इम्पॉर्टेंट एक लेवल पे है। तो सिंपली अगर फॉल इसके नीचे क्लोजिंग मिलता है जो लेवल है वो है thirty seven thousand eight six six point zero one U S D T. लगभग इस लेवल के नीचे क्लोज मिलता है, क्लोज की बात कर रहा हूँ, क्लोज मिलता है तो काफ़ी अच्छा फॉल हमें देखने को मिल सकता है। सिंपली अगर फॉल आता है तो पहला टारगेट आपका three five eight eight four के आसपास होगा, थर्टी फाइव थाउजेंड एट हंड्रेड वाला एरिया पहला टारगेट होगा आपका। सिंपली वापस से हमें फॉल देखने को मिलेगा तो, तो पहला टारगेट आपका ये होगा thirty thousand two hundred four, पर काफ़ी कम चांस है फॉल होने के। मैं आपको बताऊंगा आगे वीडियो में क्यों। अब जैसा कि आप ये देख सकते हैं कि bitcoin अभी अप ट्रेंड में था, नाइनटीन लगभग से पूरे तरीके से अप ट्रेंड में था। मैं आपको ये भी दिखाता हूँ कि आप ये नोटिस कीजिए जितने ग्रीन कैंडल्स फॉर्म हो रहे हैं उसमें काफ़ी वो बड़े, और जितने जो रेड कैंडल्स फॉर्म हो रहे हैं कंसोलिडेशन वाले एरियाज हैं वहाँ पर देखिए जो रेड कैंडल्स फॉर्म हो रहे हैं वो काफ़ी छोटे फॉर्म हो रहे हैं। एक अच्छा मूव उसके बाद कोई सेल नहीं कर रहा है, क्योंकि जैसे कि हमें क्या पता है मार्केट जब रेंज में आता है तो जो बेवकूफ़ होते हैं वो अपने पोजीशंस को सेल कर देते हैं लॉस ना हो इसके डर में। और जो स्मार्ट पीपल होते हैं यानी कि जो हेडफोन्स हेज फंड्स वगैरह यूज चलाते हैं या इनका पोर्टफोलियो काफ़ी ज़्यादा होता है, हाई नेटवर्थ होता है, वो लोग काफ़ी टाइम तक यहाँ पर एक्यूमुलेट करते रहते हैं। उन्हें पता चल जाता है क्योंकि इन लेवल्स पे सेल करने वाले हैं बहुत लोग, तो ये अच्छा जोन हो सकता है ट्रेड लेने के लिए और लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के लिए। सिंपली आप यहाँ पर भी अब देखिए जो जो ग्रीन कैंडल्स फॉर्म हो रहे हैं उसमें उनका साइज़ देखिए, और जो सिंपली जो पुल बैक पे जो रेड कैंडल्स आ रहे हैं यहाँ पर, फिर यहाँ देखिए काफ़ी कम कम छोटे छोटे बन रहे हैं, वो वीकनेस को दिखाता है। ये लेवल जो जैसे मैंने बताया कहाँ से मैंने बनाया, वो काफ़ी इंपॉर्टेंट एक सपोर्ट की तरह है। अगर इसके नीचे क्लोजिंग मिलेगा तो मार्केट फॉल कर सकता है, पर अगर क्लोजिंग नहीं मिला तो काफ़ी अच्छा यहाँ पर हमें बुल रन देखने को मिल सकता है वापस से। सिंपली पहला टारगेट 42,357 होगा और 42,357 के ऊपर क्लोज मिल जाता है तो काफ़ी अच्छे तरीके से हमें बुल रन वापस इसमें देखने को मिल सकता है। फ़िलहाल के लिए अभी इतना ही है, मैं आपको और भी आपको कुछ अभी दिखाता हूँ। ये मैंने खोल रखा है bitcoin के लॉन्ग, लगभग 49,880 लॉन्ग्स हैं अभी मार्केट में। ये मैंने यूज़ किया है बिट फिनिक्स करके, ये crypto का ब्रोकर है उसी का, उसमें लॉन्ग्स इतने हैं। तो सोच लीजिए टोटल जो एक्सचेंज है उनमें कितने लॉन्ग्स होंगे। तो मोमेंटम पॉजिटिव है अभी मार्केट के लिए। देख सकते हैं मार्केट में अभी 49,000 लॉन्ग हैं, तो वो काफ़ी पॉजिटिव मोमेंटम शो करता है। सिंपली हम शॉर्ट्स को देखेंगे तो अभी 1895.466 है, तो काफ़ी कम होता है ये। ये टोटल यूएसडी में बात कर रहा हूँ मैं, पर्सन में बात नहीं कर रहा हूँ। अब देख सकते हैं काफ़ी कम है, तो ये काफ़ी पॉजिटिव मोमेंटम शो कर रहा है हमें bitcoin के लिए। तो ये काफ़ी अच्छा ट्रेड हो सकता है आपके लिए ट्रेड करने के लिए। अगर आपको लगता है कि मेरे चैनल से आपको हेल्प मिलेगी तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और बेल आइकन को दबाइए। और अगर आपको कुछ भी चीज़ समझ नहीं आए तो नीचे ज़रूर कमेंट कीजिए, मैं उसका रिप्लाई कर दूंगा। मैं कोशिश करूंगा आपको एक्सप्लेन करने का। Thank you दोस्तों।